कभी मोबाइल बाजार में एक प्रमुख खिलाड़ी रहे BlackBerry को कई कारणों से गिरावट का सामना करना पड़ा और आखिरकार वह उद्योग से गायब हो गया। एक, नवप्रवर्तन में विफलता। BlackBerry के पतन का कारण नवप्रवर्तन और बदलते मोबाइल परिदृश्य के अनुकूल ढलने में इसकी विफलता को माना जा सकता है। जब टचस्क्रीन और ऐप आधारित स्मार्टफोन ने लोकप्रियता हासिल की, तो BlackBerry के डिवाइस, जो मुख्य रूप से अपने भौतिक कीबोर्ड और सुरक्षित मैसेजिंग के लिए जाने जाते हैं, एप्पल और एंड्रॉयड जैसे प्रतिस्पर्धियों की तुलना में सुविधाओं और कार्यक्षमता के मामले में पीछे रह गए। अनुप्रयोगों की एक विस्तृत श्रृंखला के साथ टचस्क्रीन उपकरणों की बाजार की मांगों के प्रति कंपनी की धीमी प्रतिक्रिया के कारण उपभोक्ता की रुचि में कमी आई। दो, सुरक्षा संबंधी चिंताएँ। जबकि BlackBerry शुरू में अपनी मजबूत सुरक्षा और एन्क्रिप्शन सुविधाओं के लिए जानी जाती थी, सुरक्षा संबंधी चिंताएँ विकसित होने के कारण कंपनी को अपनी प्रतिष्ठा बनाए रखने में चुनौतियों का सामना करना पड़ा। व्यक्तियों और व्यवसायों की सुरक्षा आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम उपभोक्ता केंद्रित उपकरणों के उदय के साथ सुरक्षा में BlackBerry का अद्वितीय विक्रय बिंदु कम महत्वपूर्ण हो गया। तीन, बाजार हिस्सेदारी में गिरावट। जैसे जैसे BlackBerry की बाजार हिस्सेदारी में गिरावट आई, उसे उन प्रतिस्पर्धियों के साथ बने रहने के लिए संघर्ष करना पड़ा जो अधिक विविध और उपयोगकर्ता अनुकूल डिवाइस पेश करते थे। घटते उपयोगकर्ता आधार के साथ डेवलपर्स ने BlackBerry के प्लेटफॉर्म के लिए ऐप बनाने में रुचि खो दी, जिससे ऐप पारिस्थितिकी तंत्र की कमी हो गई और उपभोक्ताओं के लिए इसकी अपील कम हो गई। चार, नेतृत्व और रणनीतिक गलतियां। BlackBerry को नेतृत्व और रणनीतिक निर्णय लेने में चुनौतियों का सामना करना पड़ा। आंतरिक असहमति, प्रबंधन में फेरबदल और असंगत रणनीतियों ने बाजार की बदलती मांगों के जवाब में प्रभावी ढंग से काम करने में कंपनी की असमर्थता में योगदान दिया। पाँच, अवसर गंवाए। BlackBerry ने संभावित साझेदारियों और नए बाजार रुझानों का लाभ उठाने के अवसर गंवा दिए। उदाहरण के लिए, कंपनी एंड्रॉयड आधारित सिस्टम में बदलाव को अपनाने में धीमी थी, जिससे स्मार्टफोन बाजार में इसकी प्रासंगिकता बढ़ सकती थी। इन कारकों के परिणामस्वरूप मोबाइल बाजार में BlackBerry की उपस्थिति में काफी गिरावट आई। जबकि कंपनी ने अपना ध्यान एंटरप्राइज सॉफ्टवेयर और सुरक्षा समाधानों पर केंद्रित कर दिया है, हार्डवेयर बाजार से उसका पीछे हटना मोबाइल उद्योग में एक महत्वपूर्ण बदलाव का प्रतिनिधित्व करता है, जो स्मार्टफोन में अग्रणी ताकतों में से एक के युग के अंत का प्रतीक है।